Hello everyone, welcome to Exam Insight. कैसे आप लोग? मेरा नाम है आकाश। आज की तारीख है 6 अक्टूबर 2023। शुरू करते हैं आज का Daily Current Affairs. शुरू करेंगे रिवीजन से। रिवीजन 5 अक्टूबर का। हॉर्स राइडिंग में भारत को गोल्ड मेडल मिला है 41 साल बाद एशियन गेम्स में। प्रमिला मलिक ये पहली महिला स्पीकर बनी है ओडिशा असेंबली की। गूगल ने सेलिब्रेट किया अपना 25वां एनिवर्सरी, ठीक है, 2018। एवरीवन इज हीरो ये भारत की तरफ से ऑफिशियल एंट्री है ऑस्कर 2024 के लिए। पिस्तौल स्पोर्ट्स इवेंट में भारत को मिला है गोल्ड 25 मीटर टीम इवेंट में एशियन गेम्स में। Father of green revolution M S Swaminathan गुजर गए। भारत की रैंक है 40वीं किसमें? ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में। यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में आईएससी बैंगलोर ने टॉप किया है among all Indian university. Next देखो, फाइव आइज कंट्री किस देश को बोला जाता है? यूएसए, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, इन देशों को। जैवलिन थ्रो इवेंट में नीरज चोपड़ा ने भारत को दिलाया है gold medal in Asian Games 2023। आज का पहला सवाल देखो, आज का पहला सवाल है एशियन गेम्स के हिसाब से है। देखो, गोल्ड मेडल मिला है 10 मीटर एयर पिस्तौल इवेंट में in Asian Games, Asian Games 2023। इसका सही जवाब क्या है? देखो, इसका सही जवाब है सरबजीत सिंह, शिवा नरवाल और अर्जुन सिंह चीमा। इनको 10 मीटर पिस्तल इवेंट में मिला है गोल्ड मेडल। देखो पहला ऑप्शन देखो, रोहन बोपन्ना एंड ऋतुजा भोसले, इनको भी मिला है गोल्ड, किसमें? टेनिस में। नेक्स्ट, पलक गुलिया एंड ईशा सिंह, ये शूटर है, इनको मिला है गोल्ड एंड सिल्वर। मतलब पलक गुलिया को मिला है गोल्ड और ईशा सिंह को मिला है सिल्वर। आगे स्वप्निल कुसले, ऐश्वर्या प्रताप एंड अखिल शिवराम, इनको 50 मीटर शूटिंग इवेंट में मिला है गोल्ड भारत के लिए। आगे आगे नीरज चोपड़ा है और अविनाश साबले है। नीरज चोपड़ा को मिला है गोल्ड किसमें? जैवलिन थ्रो में। और इन्होंने हमेशा की तरह हमें निराश नहीं किया है और गोल्ड लेके आए भारत के लिए जैवलिन थ्रो में। अविनाश साबले इन्होंने भी भारत को दिलाया गोल्ड इन एशियन गेम्स। ये कौन सा स्पोर्ट्स खेलते हैं? स्टीपल चेयर्स। ठीक है, अगला सवाल देखो, ये सवाल क्या कह रहा है, कंट्री का पहला कार्टोग्राफी म्यूजियम ये कहाँ पे अभी इनाग्रेट किया गया है? कार्टोग्राफी ये रूट वर्ड है, कार्टो मतलब मैप, ग्राफी मतलब स्टडी। ठीक है, देखो इसका सही जवाब क्या है, ये है मसूरी। मसूरी वह जगह है जहाँ पे लबासना है, लबासना जहाँ पे उभरते हुए आईएएस ऑफिसर को ट्रेनिंग दी जाती है। आपको कमेंट करना है आईपीएस की ट्रेनिंग कहाँ पे होती है। आईएएस की ट्रेनिंग तो होती है लबासना में, और लोकेशन कहाँ पे है ये भी बताना आपको, ये कहाँ पे है लबासना, और आईपीएस की ट्रेनिंग कहाँ पे होती है। ठीक है, ये आप कमेंट कर देना। हैदराबाद देखो, Hyderabad important Salar Jung museum, Kolkata Indian museum, उसके बाद new Delhi national museum, Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj, Chhatrapati Shivaji Maharaj museum, इसको पहले prince of Wales, Wales museum बोला करते थे। साथ ही साथ आपको ये भी पता होना चाहिए CSTM station, CSTM Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus, जो अपने आप में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, जो बना था कभी वन ट्रिपल एट में। ठीक है, इसका पहले नाम क्या था? Victoria terminus.
समझे? आपको भी कमेंट करना है, ठीक है। गेटवे ऑफ इंडिया, इंडिया कब बनाया था? देखो लगभग 1911 से 15 के बीच में बनाया था। क्यों बनाया था? अगला सवाल देखो, अगला सवाल है दुनिया का आठवां कॉन्टिनेंट अभी ढूंढा गया है, उसका नाम क्या है? दुनिया का आठवां महाद्वीप, इसका नाम है, देखो ये देखो देखो इसका नाम क्या है? जिलांडिया, ठीक है, जिलांडिया इसका नाम है। देखो टोटल कॉन्टिनेंट कितने हैं? सात कॉन्टिनेंट है। पहला नॉर्थ अमेरिका, दूसरा साउथ अमेरिका, तीसरा यूरोप, चौथा एशिया, पांचवा अफ्रीका, छठवां ऑस्ट्रेलिया और सातवां अंटार्कटिका। अंटार्कटिका की क्या बात है, इसमें लगभग तीस से ज़्यादा कंट्री इसको गवर्न करती है। किसी एक देश का नहीं है, तीस से ज़्यादा देश उसको गवर्न करते हैं। नॉर्थ अमेरिका में कंट्री है तेईस, साउथ अमेरिका में कंट्री है कितना? बारह। देखो यूरोप में कितना कंट्री है, यूरोप में कितना कंट्री है? फोर्टी फोर। एशिया में कितना कंट्री है? फोर्टी एट। अफ्रीका में कितना कंट्री है? फिफ्टी फोर, ठीक है, ऐसे आपको पता होना चाहिए। और एक ऑस्ट्रेलिया खुद एक कॉन्टिनेंट है और सबसे छोटा कॉन्टिनेंट है, अकेला देश है वो, समझे। देखो अगला सवाल क्या कह रहा है, Tata advance system, Tata advance system के नए चेयरमैन अभी कौन बने हैं? देखो इसका सही जवाब है बनमाली अग्रवाल, ये बने हैं टाटा एडवांस सिस्टम के चेयरमैन। यहाँ पे देखो पहला ऑप्शन एन चंद्रशेखर, ये है टाटा के चेयरमैन है, ठीक है, कंप्लीटली टाटा के चेयरमैन है, ये टीसीएस के भी चेयरमैन है, समझे। टीवी नरेंद्रम ये सीईओ है किसके? टाटा स्टील के, टाटा स्टील के सीईओ है, ठीक है। आपको बताना है स्टील में इंडिया का रैंक क्या है, ठीक है, विल्सन कैंपबेल ये है एयर इंडिया के सीईओ और एन चंद्रशेखर ये चेयरमैन है एयर इंडिया के। के कृतिवासन ये है सीईओ किस कंपनी के? टीसीएस के, टाटा कंसल्टेंसी सर्विस। और ब्रांड्स के सर्वे के अनुसार ये भारत का मोस्ट ट्रस्टेड ब्रांड है, समझे? अगला सवाल देखो, ये सवाल आ गया, कंटर ब्रांड्स के अनुसार मोस्ट ट्रस्टेड इंडियन ब्रांड कौन सा है? मैंने आपको अभी बताया, इसका सही जवाब क्या है? TCS, Tata consultancy service Bharat का मोस्ट ट्रस्टेड ब्रांड है अकॉर्डिंग टू कंटर ब्रांड्स। यहाँ पे देखो, Apple most valuable brand world में, तो मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड भारत में कौन सा है? Reliance valuable brand in India. ठीक है, एचपी की बात करूं तो most trusted brand in world, Bharat की बात करूं तो मोस्ट ट्रस्टेड ब्रांड इंडिया, ये वाला है वैल्यूएबल, यह ब्रांड। ठीक है, HDFC most trusted bank, और इसमें भी देखो एचडीएफसी सेकंड पायदान पे है और मार्केट कैपिटल के अनुसार, मार्केट कैपिटल के अनुसार एचडीएफसी भारत में अच्छा परफॉर्मेंस किया है और दुनिया में सातवीं सबसे बड़ी बैंक है according to market capital. Next question देखो, ये सवाल क्या कह रहा है, इंडियन शूटर कौन से है जिन्होंने जीता है गोल्ड, किसमें? डबल ट्रैप एशियन गेम्स 2023 में। देखो ऑप्शन ऐसे सेट किए हैं, चार के चारों ऑप्शन में इन्होंने जीता है गोल्ड। आपको ये सब नाम पता होने चाहिए क्योंकि एग्जाम में ये ऐसे के ऐसे नाम उठ के आपके एग्जाम में आएंगे। सिर्फ ये भी आ सकता है, ये भी आ सकता है, ये भी आ सकता है, या फिर ऋतुजा भोसले का भी नाम आ सकता है, या फिर स्वप्निल कुसले का भी नाम आ सकता है। तो एक ही पीपीटी में मैंने आपको सब दिए हैं ताकि आपका रिवीजन अच्छे से हो सके। इसका सही जवाब क्या है? डबल ट्रैप में किसको मिला है गोल्ड? इसका सही जवाब है ए, समझे? पृथ्वीराज तोंडायमन, कैन चेनाई और जोरावर सिमाक, किसमें? डबल ट्रैप में मिला है। उसके बाद Rohan Bopanna and Rutuja Bhosale important tennis में मिला है गोल्ड, यहां पे भी लिखता हूं गोल्ड। उसके बाद स्वप्निल कुसले, ऐश्वर्या प्रताप, अखिल शिवराम, इनको मिला है 50 मीटर शूटिंग में गोल्ड, समझे? उसके बाद अनुष अग्रवाल, हृदय विपुल खेड़ा, सुदीपति हजे और दिव्यकृति सिंह, अलग है ये, इनको भी मिला है गोल्ड। किसमें? हॉर्स राइडिंग में। भारत को 41 साल बाद गोल्ड मिला है ना, कोई भी मेडल मिला है किसमें? देखो आपको बताना है, पिछले साल भी 41 साल बाद भारत को मेडल मिला था, किस इवेंट में? किस इवेंट में भारत को 41 साल बाद मेडल मिला? ये बात है 2022 की। अगला सवाल देखो, ये सवाल क्या कह रहा है, सेकेंड टाइगर रिजर्व बिहार का अभी स्थापित किया गया है, उसका नाम क्या है? देखो इसका नाम क्या है, Kaimur wild life sanctuary. Bihar में कितने टाइगर रिजर्व है? दो टाइगर रिजर्व है, ठीक है। बिहार में दो टाइगर रिजर्व है। तो पहला टाइगर रिजर्व कौन सा है? पहला टाइगर रिजर्व है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। ये एक वाल्मीकि, तो पहला टाइगर रिजर्व कौन सा है? वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। ये एकलौता टाइगर रिजर्व था बिहार में। अभी कौन सा बना है सेकंड नंबर का? वाल्मीकि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। देखो मैंने आपको बताया था कोई नेशनल पार्क को भी कन्वर्ट किया जा सकता है टाइगर रिजर्व में, या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को भी टाइगर रिजर्व में कन्वर्ट किया जा सकता है, तो इस पे ना जाइए। ये भी बिहार का है, ये भी बिहार का है।
अभी देखो वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व, यह है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में अभी सात टाइगर रिजर्व है। ये कौन से नंबर का टाइगर रिजर्व है? 54 नंबर का टाइगर रिजर्व है। गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व ये कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ में है, समझे। ये कौन से नंबर का टाइगर रिजर्व है? तिरपन नंबर का टाइगर टाइगर रिजर्व है। रामगढ़ विषधारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये भारत का बावनवा टाइगर रिजर्व है, कहाँ पे है? राजस्थान में। श्रीविल्लिपुत्तूर मेघमलई टाइगर रिजर्व ये भारत का इक्यावनवा टाइगर रिजर्व है, कहाँ पे है? तमिलनाडु में। Kamlang tiger reserve, Kamlang tiger reserve ये भारत का पचासवां टाइगर रिजर्व है। आपको कमेंट करना है कहाँ पे है ये कमलांग टाइगर रिजर्व, कहाँ पे है। देखो अगला सवाल ये है, वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग की अभी रिपोर्ट रिलीज की गई है, इसमें भारत की रैंक क्या पाई गई है? देखो इसका सही जवाब है भारत की रैंक आई है छप्पन, फिफ्टी सिक्स रैंक आई है वर्ल्ड टैलेंट इंडेक्स में। तो ये रिपोर्ट कौन साझा करता है? आईएमडी रिपोर्ट साझा करता है ये, ठीक है। अब देखो चालीस क्या है ये वर्ल्ड, देखो अब ये चालीस क्या है ये W I P O world intellectual property right, ठीक है। इसमें भारत की रैंक है, देखो अब ये चालीस क्या है, ये चालीस ये रिपोर्ट दिया है W I P O world intellectual property organisation, जिसका हेडक्वार्टर जेनोवा में है, ठीक है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में रैंक मिली है भारत को। सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सेवन इसमें टॉप किया है स्वीडन ने, और ये किसमें भारत की रैंक आई है सिक्सटी सेवन? एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स। उसके बाद देखो एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस इसमें ग्लोबल पीस इंडेक्स में रैंक आई भारत की एक सौ छब्बीस। आपको कमेंट करना है टॉप किसने किया है। एक सौ इकसठ ये प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, रैंक है भारत की 161। आपको कमेंट करना है टॉप कौन है। आपको ये पता होना चाहिए 108 इलेक्ट्रल डेमोक्रेसी इंडेक्स। आपको ये भी पता होना चाहिए 80 पासपोर्ट इंडेक्स कौन देता है, हेनले पासपोर्ट। इसमें भारत की रैंक है एक अस्सी और टॉप कौन है, सिंगापुर। देखो इंडेक्स का डिस्कशन देखो यहाँ पे, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक है 80, वर्ल्ड इनोवेशन इंडेक्स में भारत की रैंक है 40, उसके बाद जेंडर गैप इंडेक्स इंडिया की रैंक 127, उसके बाद ग्लोबल पीस इंडेक्स रैंक है भारत की 126, उसके बाद एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स भारत की रैंक है 67, उसके बाद एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स इंडिया की रैंक है 180। समझे? तो ये सब कुछ आपको पता होना चाहिए। है 3000 मीटर मतलब 3 किलोमीटर, ठीक है। Steeple chase in Asian games 2023 में मिला है गोल्ड। देखो भारत को हर जगह पे गोल्ड मिला है। भारत को देखो ये भारत का झंडा है, बहुत गर्व के साथ लिख सकता हूं मैं 21, 32, 33, मतलब 21, 32, 33। देखो यहाँ पे ये है गोल्ड 21, ये है सिल्वर 32 और ये है ब्रॉन्ज 33। अब तक भारत का ये परफॉर्मेंस आ चुका है और ये बहुत बहुत सफल भारत का एशियन गेम्स है। कब से? 1951 से जब एशियन गेम्स शुरू हुआ दिल्ली से, तब तक 2023 तक भारत का ये सफल एशियन गेम्स इवेंट था। और उसके पहले भारत का 2018 में सबसे बेस्ट एशियन गेम्स इवेंट था। देखो इसका सही जवाब क्या है, 3000 मीटर स्टीपल चेस में भारत को मिला है गोल्ड। किसने दिया है? अविनाश साबले ने दिया है, समझे। यहाँ पे देखो नीरज चोपड़ा ने दिला है गोल्ड भारत को, किसमें? जैवलिन थ्रो में। कितना मीटर का थ्रो किया था नीरज चोपड़ा ने? 88.88। देखो नीरज चोपड़ा ने दिया है भारत को गोल्ड, साथ ही साथ एक और एक नाम है, उसका नाम है देखो किशोर जेनी, ठीक है, किशोर जेनी, इन्होंने दिलाया भारत को सिल्वर इन जैवलिन थ्रो। आगे देखो तजिंदरपाल सिंह तूर, इन्होंने दिलाया भारत को गोल्ड, किसमें, किस इवेंट में? ये इवेंट है shot put. Shot put event में भारत को दिलाया गोल्ड तजिंदर सिंह तूर ने। अन्नू रानी, इन्होंने भी दिलाया गोल्ड भारत को, किस इवेंट में? जैवलिन थ्रो में, समझे? जैवलिन थ्रो में अन्नू रानी ने फीमेल सेक्शन में दिलाया भारत को गोल्ड। अगला सवाल देखो, अगला सवाल है नोबेल प्राइज इन मेडिसिन 2023 ये किसने जीता है? देखो ये किसने जीता है, इसको कैसे याद रखोगे मेडिसिन के लिए? डीके या फिर केडी आपके हिसाब से, ठीक है। ये दो निमोनिक्स है आपको याद रखने हैं, एक डीके है या फिर केडी, एक एमबीए है और एक पीएचके, ठीक है। आपको धीरे-धीरे बताऊं, आपको धीरे-धीरे बताता हूं। डीके क्या है ये? मेडिसिन के लिए डीके क्या है ये? कैटलिन कैरियो और Drew Weissman, Katalin Kariko Drew Weissman, Katalin Kariko Drew Weissman, इनको मिला है किसमें? मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार। देखो यहाँ पे पेरी ऑगस्टिन, फेरे क्रॉस और एने हुलियर, इनको मिला है फिजिक्स में नोबेल। और इनको कैसे याद रखोगे? पी एच के, फिजिक्स वाला तो पी है, एच वाला एच है और के वाला के। पी एच के से याद रखो, पी फिजिक्स और पी एच के आपको याद हो सकता है। उसके बाद के बाद मॉगवी बुवेंदी, लुइस ब्रूस और एलेक्सी इकिमो, इनको मिला है केमिस्ट्री के क्षेत्र में नोबेल। इसे कैसे याद रखोगे? एमबीए, देखो यहाँ पे मॉगवी का एम है, ब्रूस का बी है और एलेक्स का ए है, इसे याद रखो। अगला सवाल देखो, ये सवाल है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ब्रो, ठीक है, इसके नए चीफ कौन बने हैं? देखो इसका सही जवाब क्या है? रघु श्रीनिवास, ये बने हैं ब्रो के chief, border road organisation. Rashmi Shukla SSB की चीफ है। शीलवर्धन सिंह शीलवर्धन सिंह सीआईएसएफ के चीफ है और एम ए गणपति है किसके? एनएसजी के चीफ। देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट फोर्सेस के चीफ, पहले मनोज यादव आरपीएफ के चीफ है जो बना था 1959 में, रेलवे को प्रोटेक्ट करता है। नेक्स्ट शीलवर्धन सिंह सीआईएसएफ के चीफ है, 1939 को बना था, एयरपोर्ट को सुरक्षा देता है। आगे रश्मि शुक्ला एसएसबी की चीफ है, 1963 में बना था, नेपाल और भूटान बॉर्डर को प्रोटेक्ट करता है। आगे संजय अरोरा आईटीबीपी के चीफ है, ये बना था 1962 में, चाइना बॉर्डर को प्रोटेक्ट करता है, भारत की जो चाइना बॉर्डर है उस पर। नितिन अग्रवाल ये बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के चीफ है और 1965 में बना था, पाकिस्तान इंडिया की बॉर्डर को प्रोटेक्ट करते हैं। एम ए गणपति एनएसजी के चीफ है, 1984 में बना था ये और ये वीआईपी लोगों को प्रोटेक्ट करते हैं। दिनकर गुप्ता एनआई के चीफ है, 2008 में बना था जब भारत में मुंबई में टेररिस्ट अटैक हुआ था ताज होटल में, उसके बाद। आगे देखो अगला सवाल क्या है। अगला सवाल है एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल जीता है शॉट पुट इवेंट में किसने? देखो शॉट पुट इवेंट किसने जीता है? तेजिंदर पाल सिंह तूर, समझे, शॉट पुट इवेंट में जीता है gold medal. Neeraj Chopra javelin throw में जीता है, अन्नू रानी जेवलिन थ्रो में जीता है, ये मेल में, ये फीमेल कैटेगरी में। अविनाश साबले 3000 मीटर स्टीपल चेस में। अगला सवाल देखो, ये सवाल है वर्ल्ड नेचर डे किस दिन मनाया गया है? देखो वर्ल्ड नेचर डे ये मनाया गया है 3 अक्टूबर को। यहाँ पे थोड़ी सी सावधानी बरतनी पड़ेगी। वर्ल्ड नेचर डे कभी 3 अक्टूबर को, 28 जुलाई भी है, 28 जुलाई वर्ल्ड नेचर डे है, ये भी डे है वो भी डे है, पर बीच में कुछ मिसिंग है, वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे, समझिए। 4 अक्टूबर वर्ल्ड एनिमल डे, उसके बाद 5 जून वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। अब यहाँ पे सवाल आता है यूएनईपी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ठीक है, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है और इसके चीफ कौन है?
दोनों आपको कमेंट करना है। ये देखो, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 5 जून, वर्ल्ड वाटर डे 22 मार्च, अर्थ डे 22 अप्रैल, 21 मार्च फॉरेस्ट डे, ओजोन आठ, ओजोन 16 सितंबर और 8 सितंबर को होता है ओशन डे, और 22 मई को बायोलॉजिकल और 22 मई को बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी डे। देखो अगला सवाल ये क्या कह रहा है, न्यू एमडी एंड सीईओ, नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं साउथ इंडिया बैंक के? साउथ इंडिया बैंक के नए एमडी सीईओ कौन बने हैं? इसका सही जवाब है पी आर शेषाद्री, ठीक है, ये बने हैं सीएमडी, ठीक है, साउथ इंडियन बैंक के। अब पहला ऑप्शन देखो, दिनेश कुमार खरा एसबीआई के चेयरमैन है। उसके बाद S Janakiraman deputy governor of RBI. आपको कमेंट करना है all four governor of RBI, comment करना है आपको। पी एच ए पी होता यह है फेडरल बैंक के चेयरमैन, और मैं इसलिए करवा रहा हूं क्योंकि ये इनकी अपॉइंटमेंट रिसेंट अपॉइंटमेंट है, एक दो महीने पास की। अश्विन कुमार ये यूको बैंक के चेयरमैन बने हैं। राजेश रजनीश कर्नाटका ये बने हैं बैंक ऑफ इंडिया सीएमडी, ठीक है, ये सब आपको पता होना चाहिए, ये सब रिसेंट अपॉइंटमेंट है। तो देखो इसी के साथ हमारा सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। ऐसे ही Daily Current Affairs video के लिए नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करो और शेयर करो, अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करो और ऐसे ही पढ़ाई करते रहो। आपका दिन शुभ रहे।